हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से मैं आप सबके समक्ष एक नया वीडियो सेशन लेकर उपस्थित हुआ हूं, जिसमें आज मैं 64th BPSC prelims को ध्यान में रखते हुए जो साइंस की MCQ series question and answer series start की है, उसका लेक्चर पांचवा पार्ट लेकर आप सबके समक्ष उपस्थित हुआ हूं, जिसमें काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके समक्ष डिस्कस किए जाएंगे। फ्रेंड्स, सेशन स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, ये क्वेश्चन ना सिर्फ BPSC Prelims परीक्षा के लिए बल्कि बाकी सारे पीसीएस एग्जामिनेशन और SSC CGL railway examination के लिए भी उतने ही महत्वपूर्ण है जितने BPSC Prelims परीक्षा के लिए है। तो फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन को आप बार बार जरूर देखें ताकि आप इन क्वेश्चंस पे कमांड कर पाएंगे। ये आपको किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में एज दे सकती है और आपको सबसे आगे रख सकती है। फ्रेंड्स, तो बिना देर किए कंटेंट देख लेते हैं और इस वीडियो सेशन के माध्यम से आप क्या सीखेंगे। तो फ्रेंड्स, बेसिकली ये previous year questions and answer होगा। इसमें मोस्ट एक्यूरेट आंसर जो बीपीएससी का ऑफिशियल आंसर होगा वो आंसर आपके दिए जाएंगे। अदर देन this, जो 50 each question from physics, chemistry and biology भी प्रिपेयर कर रखे हैं मैंने, और उन क्वेश्चंस को डिटेल एनालिसिस एक्सप्लेनेशन के साथ आपके समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा, जिससे आपको पीसीएस एग्जामिनेशन या फिर जो बीपीएससी की परीक्षा है उससे डायरेक्ट क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। और इन सभी का मतलब यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर पाना। तो बेसिकली जो 20 के आसपास जो क्वेश्चन आते हैं वो उसमें 20 out of 20 question science section के करने में आपको सहायता करना ही इन वीडियोज का मेरा पहला और आखिरी पर्पस है। तो फ्रेंड्स, आज का सेशन शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, बेसिकली इसमें 2 साल का प्रीलिम्स की परीक्षा का क्वेश्चन मिला करके, चूंकि 48 to 52nd BPSC prelims परीक्षा में साइंस सेक्शन से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं थे, 2 या 3 क्वेश्चन थे, तो उनको भी मैंने 47th वाले के साथ अलाइन कर दिया, मिक्स करके एक ही पीपीटी में उसको इंक्लूड कर दिया है ताकि आपको अलग पीपीटी न देखना पड़े। तो फ्रेंड्स, इसमें दोनों भी पीसीएस प्रीलिम्स परीक्षा का क्वेश्चन इंक्लूडेड है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर देख लेते हैं जो कि आपके स्क्रीन पे दिख रहा है। तो बेसिकली ये कौन सा ह्यूमन ऑर्गन इफेक्ट होता है मिलावट वाली चीजें खाने से? तो ये तो मालूम है लीवर डैमेज होता है, लीवर डैमेज होता है मिलावट वाली चीजों के ग्रहण करने से। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option D. Next is which of the following vitamin contains cobalt. Friends, इस क्वेश्चन का आंसर मैंने पिछले वीडियोस में बता रखा है और इन विटामिन जैसे vitamin B6, vitamin B2, vitamin B1, B12, इसका नाम भी बता रखा है जो कि बीपीएससी या फिर अन्य पीसीएस एग्जामिनेशन में भी पूछे जाते हैं। काफी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इसलिए मैं, क्योंकि ये मैंने बता रखा है, इसलिए मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट सेक्शन में लिख के हमें जरूर बताएं, ताकि हमें पता चलेगा कि आप हमारे वीडियो सही तरीके से देख रहे हैं या नहीं देख रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इसका क्वेश्चन आंसर इस क्वेश्चन का आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताएं, हमें आपके आंसर का इंतजार रहेगा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। Rainbow revolution is related with, तो फ्रेंड्स इसमें से रेनबो रिवोल्यूशन जो भी दिया गया है, ग्रीन रिवोल्यूशन अलग ही है, व्हाइट रिवोल्यूशन मिल्क से होता है, ब्लू ओशियन से होता है, और ग्रीन तो व्हीट रिवोल्यूशन बेसिकली या फिर कृषि से रिलेटेड, एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, वो कह सकते हैं। तो बेसिकली इसमें जो नॉन ऑफ this होगा वो रेनबो रिवोल्यूशन से रिलेटेड होगा, क्योंकि इसमें से कुछ भी दिया नहीं है, वो रेनबो रिलेटेड से रिलेटेड नहीं है। Moving on, people get skin burns in swimming pool. तो फ्रेंड्स जो होता है स्विमिंग पूल के वाटर को क्लीन करने के लिए उसमें क्लोरीन मिक्स किया जाता है और उससे जो होता है स्किन बर्न्स होते हैं। तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्लोरीन की उपस्थिति से स्किन बर्न होते हैं, उनको जो स्विमिंग पूल में बात करते हैं। Moving on, when the electrical energy is converted into motion, तो बेसिकली इलेक्ट्रिकल एनर्जी जैसे इलेक्ट्रिसिटी जो ट्रेन रन करते हैं, मेट्रो रन करता है, तो उसको मोशन में जो ट्रांसफर किया जाता है, तो फ्रेंड्स जो हीट लॉस होता है वो होता है 30% के आसपास होता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा 30%। Moving on, fermentation of sugar leads to, friends जो मिथाइल अल्कोहल होता है वो बहुत अच्छा अल्कोहल नहीं माना जाता है और इससे ह्यूज ट्रेजेडी जो होती है जिसमें काफ़ी लोग मर जाते हैं जहरीली शराब पीने की वजह से, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। तो लेकिन शुगर से तो अच्छा वाला अल्कोहल बनता है फर्मेंटेशन ऑफ शुगर से, वो होता है इथाइल अल्कोहल। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा इथाइल अल्कोहल। यहाँ दोनों चीज़ों से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मैंने बता दी, अगर कुछ भी आसपास का भी पूछे तो आप सटीक आंसर दे पाएंगे। Next is myoglobin contains the metal. तो बेसिकली मायोग्लोबिन फ्रेंड्स वो होता है MB, ठीक है, और मायोग्लोबिन हो सकता है आपने न सुना हो, पर ऐसा कोई नहीं होगा जिसने हीमोग्लोबिन न सुना हो। तो बेसिकली ये उसी से रिलेटेड है, हीमोग्लोबिन से ही। ये MB है और इसको शॉर्ट फॉर्म में HB से डिनोट करते हैं हीमोग्लोबिन को। तो फ्रेंड्स जैसा आपको मालूम है ये ब्लड में भी पाया जाता है हीमोग्लोबिन, लेकिन इसमें जो मेटल होता है वो होता है आयरन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा iron, option D. Moving on, aspirin is obtained from, जो सर्दी खांसी की दवाई होती है एस्पिरिन सर दर्द में भी दिया जाता था, अभी शायद इसको बैन कर दिया गया, वो बेसिकली ऑब्टेन किया जाता है ट्री से। Moving on, for wheat cultivation which fertilizer is use. तो फ्रेंड्स जैसा मालूम है कि गेहूं के खेतों में यूरिया का यूज किया जाता है, यूरिया दी जाती है। तो यूरिया में बेसिकली जो होता है वो नाइट्रोजन 46% होता है, 46% नाइट्रोजन होता है। तो नाइट्रोजन गेहूं व्हीट कल्टीवेशन में यूज किया जाता है 46%।
यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा option A. Next is which metal can be used for producing electricity. Friends nuclear reactors में यूरेनियम को यूज करके इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड वो हो जाएगा यूरेनियम। इसको यूज करके इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है through nuclear reactors. Time period of a pendulum depends upon, तो जो time period of a pendulum होता है T is equal to 2 pi under root L upon G। तो बेसिकली वो डिपेंड करता है लेंथ पे, directly proportional of length and indirectly proportional of gravitational acceleration that is g। तो ये यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा depends on its length. Moving on friends, brass is made from, तो ब्रास जो होता है वो बना होता है कॉपर और जिंक का। कॉपर उसमें होता है 67% और जिंक जो होता है वो 33% होता है फ्रेंड। ये यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स होते हैं ब्रास के, copper and zinc. Moving on, which chemical substance is used for making rat poison. Friends इसमें कहीं कहीं इसका आंसर दिया हुआ है जिंक फॉस्फाइड, यानी कि इसमें तो मेंशन नहीं है तो यहाँ पे डी, लेकिन जो बीपीएससी का ऑफिशियल आंसर है फ्रेंड्स वो पोटेशियम साइनाइड है। इसे केसीएन भी, इसका शॉर्ट फॉर्म में केसीएन भी है और इसका केमिकल फॉर्मूला भी केसीएन है। अब देख लेते हैं इसका जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर होना चाहिए था वो है zinc phosphide. Zinc phosphide Zn3P2, इसका यूज किया जाता है केमिकल सब्सटेंस बनाने में, जिससे कि रेड पॉइजन रेड किल किया जाता है। तो बेसिकली इसका यूज किया जाता है रोडेंटिसाइड बनाने में, जो कि एक पॉइजन होता है टू किल माउस। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर दोनों में से कोई एक हो सकता है Zn3, लेकिन मोस्ट यहाँ पे बीपीएससी ने चूंकि केसीएन का आंसर माना हुआ है, लेकिन जिंक फॉस्फाइड भी अगर कहीं रहता है तो वो आंसर हो जाएगा correct he. Moving on, white light, लेकिन अगर आपके साथ ऑप्शन ई रहेगा, दोनों ऑप्शन रहेंगे तो ऑप्शन ई के साथ भी आप जा सकते हैं। Next, white light is tube is produced by, तो फ्रेंड्स व्हाइट लाइट जो होता है तो बेसिकली व्हाइट लाइट के अंदर जो होता है वो मरकरी से आता है, Hg, तो ये Hg, तो basically exciting the atoms, Hg atom excited हो जाते हैं और वो after excitation produces UV rays, ultraviolet ray produce करते हैं, जिसकी वजह से व्हाइट लाइट हमें प्राप्त होती है मरकरी में। तो ये हो जाएगा correct answer option C. Next, gold is dissolved in, तो फ्रेंड्स गोल्ड किसमें घुलाया जाता है? तो बेसिकली ये होता है फ्रेंड्स एक्वारेजिया, एक्वारेजिया जो हर सुनार के पास होता है, एक्वारेजिया, एक्वारेजिया। तो बेसिकली होता है mixture of sulphuric acid and nitric acid, that is H2SO4 and HNO3। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा option C. Moving on, acid rain is caused by, तो basically sulphur dioxide SO2 SO2 और NO2 होता है वो इंडस्ट्री से काफ़ी मात्रा में निकलते हैं, जिसकी वजह से ये दो इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स हैं एसिड रेन के। तो यहाँ पे इंडस्ट्रीज हो जाएगा जिसकी वजह से एसिड रेन होते हैं। Moving on, light is made of 7 colour. तो बेसिकली लाइट को कैसे सेपरेट कर सकते हैं अलग अलग कलर्स में, तो ये तो 10th class का बच्चा भी बता देगा कि सेपरेटेड बाय या प्रिज्म। लाइट में लाइट चैप्टर है उसमें दिया भी गया हुआ है। तो ये इंपॉर्टेंट इजी क्वेश्चन है बट इंपॉर्टेंट है, separated by a prism. Cooling is done by, ये फ्रेंड्स एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि basically release of compressed gas की वजह से कूलिंग की जाती है। तो cooling is done by releasing the compressed gas, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next is the smallest day occurs. तो फ्रेंड्स जो स्मॉलेस्ट डे होता है वो बेसिकली यहाँ पे नॉर्थ हेमिस्फीयर की बात कर रहे हैं तो वो होता है 23 दिसंबर को, ये smallest day. Next is solar eclipse occurs when, तो ये थोड़ा सा टेक्निकल क्वेश्चन है। तो जब मून अर्थ और सन के बीच में रहता है तो सोलर इक्लिप्स होता है। तो मान लो फ्रेंड्स ये हो गया आपका सन, यहाँ आ गया मून और यहाँ आ गया अर्थ। अगर इस तरह का सिनेरियो रहता है तो सोलर इक्लिप्स होता है। तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा option A, moon is in the centre. Next is the high tide in the ocean is called by. Friends यहाँ पे टाइड नहीं पूछ रहा है, यहाँ पे हाई टाइड पूछ रहा है, और टाइड होता है सन और मून दोनों के ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन से, लेकिन यहाँ पे चूंकि हाई टाइड पूछ रहा है और वो होता है फ्रेंड्स मून की वजह से, तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा मून। आप सोच रहे होंगे सन क्यों नहीं आएगा, क्योंकि सन की वजह से लो टाइड होता है न कि हाई टाइड होता है। तो हाई टाइड किसकी वजह से होता है? मून की वजह से होता है फ्रेंड्स। ये करेक्ट आंसर हो जाएगा option D. Moving on, the magnetic needle points to, ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है फ्रेंड, वो नॉर्थ साइड की तरफ इंडिकेट करता है मैग्नेटिक नीडल। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, एक बार फिर से नॉर्थ। आज के सेशन का फ्रेंड्स, अभी के इस सेशन का आखिरी question, burning of hydrogen produces क्या करता है? अब ये देख लो, मान लो ये आपको इसमें बताने की भी कुछ जरूरत है, हाइड्रोजन को मैंने लिख दिया H2, और हमें मालूम है कि एयर में ऑक्सीजन अवेलेबल रहता है, तो यहाँ पे मैंने कर दिया O2। अब इसको बैलेंस करने के लिए हमने यहाँ पे हाफ लगा दिया और ये हमारा बन गया H2O। और इसके आगे तो मुझे बताने की कोई जरूरत ही नहीं रहेगी क्योंकि H2O मतलब वाटर। ये हो गया आपका करेक्ट आंसर फ्रेंड्स। तो thank you for watching this video session. Please do like and share this video and subscribe this amazing channel. All the very best to you all. Thank you so much.